हेलो स्टूडेंट्स, मैं Kamini Raria, assistant professor, government law college Ajmer. आज मैं आपको एलएलबी थर्ड ईयर के paper 3.6 principle of taxation law के बारे में बताऊंगी। जैसे कि हमारी पिछली क्लास में हमने देखा था इसके लिए सिलेबस के बारे में कि paper 6 principle of taxation law का सिलेबस क्या है, उसमें क्या-क्या है। फिर हमने इसमें देखा था पिछली क्लास में कि आयकर विधि में आयकर अधिनियम के अंतर्गत कौन-कौन सी महत्वपूर्ण परिभाषा है जो हमने सेक्शन 2 में पढ़ी थी, वो हमने देखी। आज की हमारी क्लास में आज का हमारा टॉपिक रहेगा इनकम यानी कि आय। जैसे कि हम बार-बार पढ़ रहे हैं आयकर, आयकर अधिनियम 1961, आयकर, तो आय है क्या, इनकम क्या है, इस बारे में आज हम आज देखेंगे। तो जैसे कि आय पर कर, तो ये ज़रूरी है कि आय क्या है। वैसे अधिनियम में कहीं पर भी इनकम की आय की पर्टिकुलर कोई परिभाषा नहीं है, लेकिन अधिनियम की धारा 2 उपधारा 24 में उन मदों को के बारे में बता रखा है, उन हेड्स के बारे में बता रखा है जिन्हें आय में सम्मिलित किया गया है। तो वो हेड कौन-कौन से हैं? पहला हेड है प्रॉफिट एंड गेन्स यानी कि लाभ, जितने भी लाभ है वो सब आय मानी जाएंगी। लाभांश यानी कि डिविडेंड, ये भी लाभ माने आय मानी जाएंगे। पुण्यात या धार्मिक ट्रस्ट एवं संस्थाओं द्वारा प्राप्त ऐच्छिक चंदे की राशि, फिर अनुलाभ या वेतन के स्थान पर लाभ कोई और अगर मिल रहा हो तो वो भी माना जाएगा। अपने कार्यालय के कर्तव्य पालन के लिए कर्मचारी को कार्यालय से आवश्यक व्ययों की पूर्ति हेतु कुछ विशिष्ट भत्ते या लाभ दिए जा रहे हैं, वो भी अनुलाभ को छोड़कर, तो ये सब आय मानी जाएगी। करदाता जहां नियुक्त है, जो भी टैक्स पे है वो, या जहां पर वह सामान्यतः रहता है, निजी व्ययों की पूर्ति हेतु, जीवन निर्वाह की बढ़ी हुई लागत की क्षतिपूर्ति हेतु प्राप्त स्वीकृति विशेष भत्ते। कंपनी के संचालक की स्थिति में कोई से भी ऐसे अगर भुगतान किए गए हैं कंपनी के द्वारा या कंपनी के संचालन की ओर से, तो वो सब भी आय मानी गई है। किसी प्रतिनिधि करदाता द्वारा लाभ या अनुलाभ का मूल्य जिन्हें हितों के लिए प्रतिनिधि करदाता को आय प्राप्त करने का हक अधिकार है, ऐसे व्यक्ति को हिताधिकारी यानी कि बेनिफिशियरी कहा जाता है। प्रतिनिधि करदाता द्वारा चुकाई गई ऐसी राशि जो प्रतिनिधि करदाता द्वारा न चुकाए जाने पर बेनिफिशियरी यानी कि हिताधिकारी व्यक्ति को चुकानी पड़ती है, ऐसे हिताधिकारी व्यक्ति की आय मानी जाएगी। फिर सेक्शन 28 में सब क्लॉजेज में और सेक्शन 41 से या 59 में कर योग्य राशि कौन-कौन सी है, मैनेजिंग एजेंसी या कंपनी में प्रबंध संबंधी पद की समाप्ति पर होने वाली क्षतिपूर्ति की राशि, व्यापार या देश में संबंधित किसी संघ या सदस्यों की विशेष सेवा प्रदान करने से प्राप्त होने वाली आय, व्यापार या पेशे से लाभ शीर्षक के अंतर्गत किसी व्यय, हास, डूबत ऋण, हानि या संचय आदि के संबंध में पूर्ण या इससे पूर्व में अगर कोई स्वीकृति कटौती से संबंधित राशि जो गत वर्ष में वसूल हो गई हो, अन्य साधनों से आय शीर्षक के अंतर्गत किसी व्यय, हास, डूबत ऋण, हानि या संचय आदि के संबंध में पूर्व में स्वीकृत कटौतियों से संबंधित राशि जो गत वर्ष में वसूल हो गई हो। फिर इसमें कर योग्य या इम्पोर्ट इम्पोर्ट लाइसेंस यानी कि अनुज्ञा पत्र से विक्रय होने वाले समस्त लाभ, फिर निर्यात के संबंध में सरकार से प्राप्त होने वाली नगद सहायता की राशि, कर योग्य आय, सीमा शुल्क, कस्टम ड्यूटी, ड्रॉबैक यानी कि केंद्रीय उत्पादन शुल्क के संबंध में वापसी की राशि, लाभ या अनुलाभ की कर योग्य राशि, किसी व्यापार या पेशे से प्राप्त लाभ या अनुलाभ की राशि जो कि मुद्रा में परिवर्तन हो भी सकती है और नहीं भी हो सकती है, कोई भी कर योग्य राशि, एक साझेदारी फर्म में साझेदार को प्राप्त ब्याज, वेतन, बोनस, कमीशन या पारिश्रमिक। करदाता किसी व्यवसाय की कोई क्रिया न करके तकनीकी ज्ञान का लाभ लेने के लिए किसी patent, copyright, trademark, licence, franchise या किसी अन्य वाणिज्यिक अधिकार का प्रयोग न करने का अनुबंध करने के बदले कोई राशि प्राप्त करता है तो ऐसी प्राप्त राशि को आय माना जाएगा। करयोग्य पूंजी लाभ, कैपिटल्स जितने भी प्रॉफिट्स हैं वो, बीमा व्यवसाय के लाभ जो कि पारस्परिक बीमा कंपनी या सहकारी कंपनी द्वारा चलाया जा रहा हो, लॉटरी वर्ग पहेली, ताश के खेल या जुए या शर्त की प्रकृति के खेल से जीती गई राशि, करदाता द्वारा अपने कर्मचारियों से प्रोविडेंट फंड या सुपर एन्युएशन फंड या कर्मचारी राज्य बीमा अधिनियम के अंतर्गत कर्मचारियों के कल्याण हेतु स्थानीय अन्य कोई कोष या अंशदान की राशि। कोई इंपॉर्टेंट और कोई अगर पॉलिसी है तो उससे उस प्राप्त राशि जिसमें कोई पॉलिसी बोनस के रूप में आवंटित हो। फिर इस वाक्यांश के उद्देश्य के लिए महत्वपूर्ण व्यक्ति बीमा पॉलिसी का आशय वही होगा जो section ten sub clause D के स्पष्टीकरण में है, तो वो समस्त चीज़ें, ये सभी चीज़ें आय मानी जाएंगी। आय की उपयुक्त वर्णित परिभाषा आय के बारे में संपूर्ण जानकारी समय अनुसार देती है, यह केवल आय का क्षेत्र बताती हैं। समय समय पर इनकी परिभाषाओं में परिवर्तन हो, इसलिए इसकी पर्टिकुलर कोई परिभाषा नहीं है। समय के अनुसार जैसे जैसे इसके हेड्स बनते हैं उसी के अकॉर्डिंग इसके अंदर आय को सम्मिलित किया गया है। तो यहाँ कोई आय प्राप्त है या नहीं, ये तय करने के लिए कुछ सिद्धांत है कि आय का साधन या स्रोत निश्चित होना चाहिए, यानी कि स्थायी या अस्थायी स्रोत से कोई अंतर नहीं है, लेकिन आय का स्रोत एक शीर्षक के अंतर्गत आता है, यानी कि आपकी जो इनकम हो रही है वो इनकम कहाँ से हो रही है, उसका सोर्स जो है, उसका स्रोत है वो क्लियर होना चाहिए। आय प्राप्ति में नियमितता होनी चाहिए, जैसे कि दैनिक डेली वेजेस पर मिल रही हो, साप्ताहिक मिल रही हो, वीकली, मासिक मिल रही हो, त्रैमासिक मिल रही हो या वार्षिक पूंजी लाभ मिल रहा हो। कुछ आय निगमित नहीं होती लेकिन आयकर अधिनियम के अंतर्गत इन्हें आय में शामिल किया गया है, जैसे कि लॉटरी, जुआ, घुड़दौड़, वर्ग पहेली, ये सब चीज़ें। आय की प्राप्ति मौद्रिक अमौद्रिक दोनों हो सकती है, कैसे भी मिल सकती है, यानी ये आय सदैव बाहरी साधनों से प्राप्त होनी चाहिए। कोई व्यक्ति स्वयं से आय प्राप्त नहीं कर सकता, यानी कि खुद अपने आप से कोई व्यक्ति कैसे जस्टिफाई करेगा कि मुझे ये आय कहाँ से प्राप्त हुई है। कहीं तो वो काम करता होगा जहाँ से उसको आय प्राप्त हुई है। कोई आय वैध है या अवैध, यानी कि लीगल है या इलीगल, तरीकों से कैसे भी आयकर की दृष्टि में इसका कोई अंतर नहीं है। जिस व्यक्ति का आय पर स्वामित्व है यानी कि ओनरशिप है, आय उसी की मानी जाएगी। आय की प्राप्ति किश्तों में अथवा एकमुश्त राशि भी हो सकती है, कैसे भी। आय के निर्धारण के लिए आय के उपयोग तथा आय के मोड यानी कि डिवीजन ऑफ इनकम में को समझ लेना जरूरी है। यदि करदाता आय का अपनी स्वयं की इच्छा से उपयोग करता है या हस्तांतरण करता है तो उसे आय का उपयोग कहेंगे। आय का उपयोग करदाता की आय मानी जाएगी और करदाता को ऐसी आय पर कर देना होगा। लेकिन दूसरा, यदि किसी अनुबंध यानी कि संविदा वगैरह के अंतर्गत करदाता द्वारा आय का कोई भाग अनिवार्य रूप से किसी अन्य व्यक्ति को चुकाया जाता है या कोई आय किसी दूसरे व्यक्ति को देने के प्रयोजन से प्राप्त होती है तो उसे आय का मोड कहेंगे। आय का मोड करदाता की आय नहीं मानी जाती, अतः करदाता द्वारा कोई भी कर नहीं दिया जाता। आय के उपयोग और मोड को हम इस तरह समझ सकते हैं कि कर्मचारी, एक उदाहरण समझिए, कर्मचारी के वेतन में से होने वाली सभी कटौती जैसे बीमा प्रीमियम, भविष्य निधि आदि को आय का उपयोग माना जाता है। अतः कर्मचारी को वेतन की सकल आय पर कर देना होता है, न कि वेतन की शुद्धि प्राप्ति पर। तो कोई भी प्राप्ति देय होते ही आय की श्रेणी में सम्मिलित की जाती है, चाहे वास्तविक भुगतान के बाद में प्राप्त हो। यदि किसी व्यक्ति को किसी खर्च से छुटकारा मिल जाता है तो ये आय नहीं मानी जाएगी। वेतन या पारिश्रमिक में से अनिवार्य रूप से की जाने वाली कटौती को उस व्यक्ति के आय माना जाएगा। व्यक्तिगत उपहार आय नहीं मानी जाएगी, यानी कि पर्सनल अगर कोई गिफ्ट आपको दिया गया है तो वो आय नहीं है। संभावित आय को उस समय तक आय नहीं माना जाएगा जब तक कि वह देय अथवा प्राप्त नहीं हो जाए, यानी कि कहते हैं ना हमें इसके बाद इतना पैसा मिलेगा, तो जब मिलेगा तब उसको आय मानेंगे, अभी नहीं। स्टॉक या संपत्ति के बाजार मूल्य में वृद्धि होने से बढ़ा हुआ मूल्य आय में सम्मिलित नहीं किया जाएगा। बढ़ा हुआ मूल्य कभी भी उसमें सम्मिलित नहीं होता, क्योंकि जो मार्केट होता है वो अप एंड डाउन होता है और अप एंड डाउन की स्थिति में हम कोई भी मूल्य नहीं जोड़ सकते। मुद्रा के अतिरिक्त अन्य किसी वस्तु, सुविधा अथवा सेवा के रूप में प्राप्त अनुलाभों को मूल्य आय में सम्मिलित किया जाता है। तो ये जितने भी हैं ये सब आय है, चाहे वो वेतन से या किसी भी तरीके से मिले, कुछ, कुछ भी काम करने के एवज में मिले, वो सब आय है जो मैं अभी आपको बताया। अब हम देख रहे हैं आयकर प्रभाव यानी कि चार्ज ऑफ टैक्स की आय पर प्रभार कैसे करेंगे। तो सेक्शन फोर प्रभार आरोपित करने वाली ये धारा है और ये धारा व्यक्ति पर उसकी आय के संबंध में आयकर अधिरोपित करती है, यानी कि आयकर प्रभार सेक्शन फोर ये कह रहा है कि किसी व्यक्ति की अगर ये आय है तो उस पर कैसे आप टैक्स अधिरोपित करेंगे, कैसे आयकर लगाएंगे। तो आयकर का आरोपण उसी दर या उन्हीं दरों पर किया जाएगा जिन्हें कि केंद्रीय अधिनियम के द्वारा नियत कर रखा गया है, अर्थात जिन्हें वार्षिक वित्त अधिनियम में नियत किया गया है।
यह प्रभार प्रत्येक व्यक्ति पर आरोपित है। प्रभार के अधीन विचारार्थ आयकर निर्धारण वर्ष की आय नहीं बल्कि गत वर्ष की आय होती है। मतलब आयकर गत वर्ष की यथार्थ आय पर आरोपित किया जाता है, फिर भी अपवादमूलक परिस्थिति में कर निर्धारण की आय पर उसी वर्ष में कर आरोपित किया जाता है। जैसे कि शुरू से हम बता रहे हैं कि आय पर कर गत वर्ष की पे लगेगा, लेकिन अपवाद में अभी लग सकता है। आयकर निर्धारण की कुछ आय पर इस अधिनियम के उपबंधों के अधीन रहते हुए कर आरोपित कर लगाया जाएगा। करारोपण की तीन अवस्था हैं, जिनमें पहली अवस्था दायित्व की है। यह विधायन का भाग है जिसमें करदाता व्यक्ति पर कर दायित्व कर दायित्व का निर्धारण करता है, यानी कि आपके ऊपर ये लाइबिलिटी है कि आपको टैक्स पे करना है। दूसरी इसकी अवस्था क्या है, कर निर्धारण किया जाना है। करारोपण कर निर्धारण निर्भर नहीं करता क्योंकि यह प्रथम अवस्था में ही निश्चित हो जाता है, लेकिन निर्धारण में वह राशि निश्चित की जाती है जिसका भुगतान करने के लिए करदाता दायी होता है, यानी कि उसको टैक्स पे करना और ये निर्धारित किया जाता है कि आपको कितना टैक्स पे करना है। तीसरी और लास्ट इसकी अंतिम अवस्था है वसूली की रीतियों की, लेकिन ये रीतियाँ तभी प्रयुक्त की जाती है जब करदाता स्वेच्छा से भुगतान नहीं करता। मतलब ये कि जब आपको बता रखा है, आपको क्लियर भी किया है कि आपको इतना टैक्स पे करना है, फिर भी आप नहीं कर रहे, तब उसकी वसूली की जाती है, रिकवरी की जाती है। इस तरह करारोपण के पहले भाग में कर प्रभार संबंधी, दूसरे में संगणना और तीसरे में कर भुगतान, कर वसूली और संग्रहण संबंधी व्यवस्थाओं के प्रोविज़न किए गए, उपबंध किए गए हैं। तो आय कर पर प्रभार ये है कि अगर हमने जो आज के टॉपिक में देखा, आय अगर आपकी ये है तो आय पर इस इस तरह का आपका प्रभाव पड़ेगा। आगे की क्लास में हम किसी नए टॉपिक के साथ फिर मिलेंगे। Thank you students.